Hello friends, I am Gami Safira. Welcome to my online class, subject Hindi chapter 4, standard 6, revision part second. आज हम फिर से कोवलन और कनकी ये लेसन का रिवीजन करेंगे। तो बच्चों, कल हमने देखा था कि दक्षिण भारत के मदुरई के पास एक छोटा सा गांव था। उनमें एक धनी व्यापारी कोवलन अपनी पत्नी कनकी के साथ रहता था। कोवलन इधर इधर माल खरीदने और बेचने जाता था और एक बार क्या हुआ कि वो बुरी संगति में पड़ गया। इसी वजह से स्वार्थी लोगों की संगति में रहने से उसे व्यापार में बहुत हानि हुई और वह अपना सारा धन गंवा बैठा। उसे बहुत पछतावा होने लगा और क्या हुआ कि बहुत पछतावा तो हुआ, मगर अब क्या करेंगे। इसीलिए तो ऐसा कहा जाता है ना कि अब पछताए हो तो क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। तो उसी तरह से उसने क्या किया, अपनी वाइफ के साथ वो मदुरई पैदल यात्रा शुरू कर दी और वहाँ जाकर वो लोग रहने लगे। वहाँ जाकर उन्होंने क्या किया, एक घर किराए पर ले लिया। एक दो दिन अपना खाना जो लाया लाए थे वो खाया, मगर फिर क्या हुआ, सब कुछ समाप्त हो गया। अब उन लोगों के पास पैसे तो थे ही नहीं, तो कनकी ने क्या कहा, मेरे पास कुछ गहने हैं तो आप उन्हें बेचकर भोजन सामग्री ले आइए, बाकी बचे पैसों से क्या करेंगे, व्यापार शुरू करेंगे। ऐसा किसने सोचा, उनकी पत्नी कनकी ने, है ना। कनकी ने अपनी बहुमूल्य पायल कोवलन को दे दी। तो बच्चों, कल हमने यहाँ तक ये चैप्टर देखा था। आज हम आगे चैप्टर देखेंगे। वह उसे लेकर बाजार चला गया। बाजार में जोहरी की दुकान पर पायल दिखाई। निर्धन से लगने वाले इस व्यक्ति के पास इतनी बहुमूल्य पायल कहाँ से आई? ऐसा सोचते ही जोहरी कोवलन को दुकान पर बिठाकर स्वयं बाहर चला गया। क्या किया कि वो बाजार में जोहरी की दुकान पर पायल लेकर तो गया, मगर निर्धन से देखने वाले इस इंसान के पास इतनी महंगी चीज़ कहाँ से आ सकती है ना, बहुमूल्य पायल है, वैसी वैसी पायल नहीं है, वो बहुत बहुमूल्य पायल वो लेकर गया था। तो वो सोचने लगा कि ये तो ऐसे भी कैसा दिख रहा है, निर्धन यानी बहुत गरीब दिख रहा है। तो उसने सोचा कि ये चोर तो नहीं होगा। तो उसने क्या किया, कोवलन को दुकान पर बिठा दिया और वो बाहर चला गया। कुछ ही देर में लौटा तो दो सिपाही भी उसके साथ भीतर आए, यानी अंदर दो सिपाही भी आए। कोवलन घबरा गया। तभी एक सिपाही बोला, तुम चोरी की पायल बेचने आए हो, अपराधी हो, चलो। और वे कोवलन को पकड़ कर ले गए। क्या हुआ कि उनको कोवलन को चोर समझकर क्या किया, दो सिपाहियों ने पकड़ लिया और अपराधी समझकर उनको लेकर चले गए।
कुछ दिन पहले मदुरई के राज राजमहल में चोरी हुई थी। चोर कुछ गहने भी ले गए थे। इसकी सूचना नगर जोहरियों के पास थी। क्या हुआ था कि मदुरई के जो, मदुरई का जो राजमहल था उसमें चोरी हुई थी और चोर कुछ गहने भी लेकर गए थे। तो ये बहुमूल्य पायल उन लोगों को लगा कि ये राजमहल की ही है। तो उन्होंने क्या किया, कोवलन को पकड़ लिया, है ना। और इसकी सूचना नगर जोहरियों के पास थी, इसलिए जोहरी ने कोवलन को पकड़वा दिया। वह कहता ही रहा कि वह चोर नहीं है, पायल उसकी पत्नी की है, पर किसी ने उसकी एक न सुनी। एक न सुनी यानी उनकी बातों पर विश्वास न करना। बस उसे कारागार में डाल दिया। क्या हुआ, कोवलन को अब अब जेल में डाल दिया। राजा ने चोर के पकड़े जाने की बात सुनी तो उसे फांसी पर लटकाने का आदेश दिया। उनको लगा राजा को तो ये तो वो ही चोर है जो चोर राजमहल में चोरी की थी, तो उन्होंने तो आदेश दे दिया कि उनको फांसी लगेगी। अब उधर कनकी परेशान थी कि कोवलन लौटा क्यों नहीं। उसने गृहस्वामी की सहायता से मालूम कर लिया कि उसके पति को चोरी के अपराध में पकड़ लिया गया है और उसे फांसी दी जाने वाली है। देखो अब यहाँ पर क्या होता है कि कोवलन तो अच्छा इंसान है, मगर वो जब पायल लेकर जाता है तो उनको वो जोहरी ने उसको चोर समझ लिया है ना। तो जोहरी क्यों चोर उसको समझने लगा, क्योंकि थोड़े दिन पहले क्या हुआ था, राजमहल में चोरी हुई थी और चो वो जोहरी को लगा कि वो राजमहल में जिसने चोरी की की थी ये वही चोर है, है ना। तो उनको तो राजमहल में जाकर उनको बता दिया कि हमारे यहाँ कोई इंसान आया है, बहुत निर्धन जैसा दिख रहा है, मगर उसने क्या किया है, बहुत बहुमूल्य पायल लेकर आया है। तो दो सिपाही आकर क्या करते हैं, कोवलन को लेकर चले जाते हैं और राजा के राज दरबार में ले जाते हैं और राज दरबार में राजा को बताते हैं कि हमने चोर को पकड़ लिया है और राजा ने तो फांसी पर लटकाने का आदेश भी दे दिया। और इस तरफ कनकी है, जो कनकी को तो कुछ बात का पता ही नहीं, वो तो वो कौलन की कौलन का वेट कर रही कि अभी आएंगे और हम अच्छी तरह से खाएंगे बैठेंगे, है ना। तो वो तो सोच रही कि कौलन अभी तक घर पर क्यों नहीं आए। और अपने जो गृह स्वामी थे यानी घर का जो मालिक था उनकी सहायता से उनको मालूम पड़ा कि उनके पति को कौन पकड़ कर ले गया है, सिपाही, दो सिपाही पकड़ कर ले गए हैं। क्यों? चोरी के अपराध में, और उसे फांसी दी जाने वाली है। अभी हमारे घर पर से कोई इंसान बाहर जाएगा तो हमें भी टेंशन हो जाएगा ना, क्योंकि उसने ऐसा कुछ किया ही नहीं है और उनको फांसी लगने वाली होती है तो। तो अभी कनकी के दिमाग में भी बहुत सारे क्वेश्चन है और वो अब क्या करेंगी।
राजा के पास जाएगी और किस तरह से अब खुद को सत्य साबित करेगी, है ना, कि वो सच है और कोवलन ने कुछ चोरी नहीं की है, वो कैसे साबित करेगी, हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो बच्चों, आज हम यहाँ तक ये स्टोरी देखेंगे। आपको होमवर्क में क्या करना है, वीडियो फिर से देखना है और जो मैंने पीडीएफ आपको सेंड की है वो लिखित और मौखिक क्वेश्चन के आंसर अच्छी तरह से आपको हिंदी की नोटबुक में लिखना है और लर्न करना है। Okay, thanks watching my video.